हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपना मेडिकल स्टोर कैसे ओपन कर सकते हैं, मतलब how to open our medical store. अब देखो, हम सभी लोग जानते हैं कि अगर किसी ने या तो बी फार्मा कर रखी है या फिर डी फार्मा कर रखी है, इन सब में जो सबसे सेफेस्ट कैरियर ऑप्शन है वो हमारा क्या है, मेडिकल स्टोर है। और देखा जाए तो बहुत लोग मोस्टली डी फार्मा तो इसीलिए करते हैं कि वो आगे जाके अपना मेडिकल स्टोर ओपन कर सके। तो वो मेडिकल स्टोर आखिर ओपन होगा कैसे, और अगर ओपन हो जाता है तो हम दवाइयाँ कहाँ से लेंगे, और इन सब के अलावा जो हमारा मेडिकल स्टोर है इसमें प्रॉफिट कितना है भाई, मार्जिन कितना है, यानी कि जो लोग मेडिकल स्टोर ओपन करके बैठे हैं वो कितना कितना रुपया कमा रहे हैं। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में हम इन सभी के बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे क्या होता है, लाइसेंस हमको कैसे मिलेगा, जो सबसे बड़ा क्वेश्चन लोगों के लिए रहता है, सबके बारे में चलिए बात करते हैं। तो चलो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल akash carewell में। और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि अगर आपने सोच ही लिया, यानी कि अगर आपने मन बना ही लिया कि भाई मुझे मेडिकल स्टोर ओपन करना है, तो आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए। सबसे पहला आपके पास रुपए होने चाहिए। अब कहो ये तो कॉमन सी बात है, लेकिन थोड़ा सा बड़ा बजट होना चाहिए। ऐसा नहीं है आप लाख से ऊपर ही मान लो कि इनिशियल बजट भी आपका लाख रुपए से ऊपर का होना चाहिए। दूसरी बात, आपके पास फर्नीचर, क्योंकि अगर आप कोई भी मतलब मेडिकल स्टोर करते हो तो आपके पास एक अच्छा खासा फर्नीचर का पूरा वो व्यवस्था करनी पड़ेगी, क्योंकि दवाइयाँ बहुत सारी रखनी पड़ती हैं। फिर वर्कर होने चाहिए आपके पास। अगर आपने एक छोटा सा भी मेडिकल स्टोर ओपन किया है, बहुत अगर इनिशियल लेवल पर है, तब भी आपको एक छोटा छोटू तो चाहिए, मतलब एक आपको लड़का चाहिए जो आपको दवाइयाँ उठा के दे सके, थोड़ा बहुत कर सके। उसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ वो है रेफ्रिजरेटर, यानी कि आपको फ्रिज, फ्रिज का चाहिए और फ्रिज की रिसिप्ट भी चाहिए। ऐसा नहीं है केवल फ्रिज आपने, आपने कहा भाई चाहिए कहीं और से ले लेते हैं दवाई रखने के लिए, उसका बिल भी आपको चाहिए। आगे बताऊंगा, लाइसेंस में ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, इसलिए ये आपको चाहिए। उसके अलावा फिर आपको दवाइयाँ तो चाहिए, कैसे चाहिए, कहाँ से मिलेंगी वो आगे बताएंगे। बाकी शॉप तो आपको चाहिए चाहिए। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं जो आपको चाहिए होती है। अब हम जो है एक एक करके इन सब के बारे में जो है डिटेल्स में बात करते हैं। देखो सबसे पहला हमारे यहाँ पर क्या आता है, बजट। अब बजट बोले तो आपने जैसे कोई मेडिकल स्टोर खोलना है तो कितने रुपए आपको लगेंगे, कितने रुपए चाहिए होंगे। तो अगर आप एक बेसिक लेवल का, यानी कि आप सोच रहे हो एक छोटा सा कमरा या आप नॉर्मल खोलना चाहते हो, उसके लिए मिनिमम आपको लगभग दो से पाँच लाख रुपए तक का खर्चा करना पड़ेगा। यानी कि आप समझ सकते हो कि आपको एक बेसिक मेडिकल स्टोर भी खोलना है तब भी आपको इतना चाहिए, क्योंकि अगर आप कोई भी मेडिकल स्टोर ओपन करते हो ना तो बेसिक दवाइयां तो रखोगे, जनरल वाली दवाइयां रखोगे, तो उन्हीं सब की लागत लगभग दो से पाँच लाख हो जाती है, सारा मिला के मतलब लागत है। उसके अलावा और आपको थोड़ा मीडियम या थोड़ा बड़ा डालना है तो वहां पर आपको लगभग पाँच से दस लाख रुपए तक का मार्जिन अपना रखना पड़ेगा। और अगर थोड़ा और आप हैवी चाहते हो तो फिर दस से पचास लाख तक आपको जो है रुपए रखने पड़ेंगे अपने मेडिकल स्टोर ओपन करने के लिए। तो ये आपका हो गया बजट। अब अगर हम बात करें प्लेस के बारे में, यानी कि आपको कितनी जगह चाहिए कोई भी मेडिकल स्टोर खोलना है, भाई कहीं तो खोलोगे ना, जैसे हमारी शॉप है कहीं तो ओपन करोगे, तो उसके लिए हमारी आती है प्लेस। अब प्लेस में अगर आप एक इनिशियल लेवल का यानी कि बेसिक खोल रहे हो तो उसके लिए लगभग आपको डेढ़ सौ से दो सौ स्क्वायर फीट की जगह चाहिए।
एक कमरे के बराबर लगभग समझ सकते हो। फिर आपको थोड़ा और बड़ा चाहिए तो 200 से 500 स्क्वायर फीट तक की आपको जगह चाहिए, थोड़ा सा मीडियम साइज का हो जाएगा। और अगर आप एक बड़ा मेडिकल स्टोर ओपन करना चाहते हो तो उसके लिए आपको लगभग चाहिए 500 से 200 स्क्वायर फीट तक। तो ये हमारी हो गई प्लेस, आपको इतनी चाहिए। अब आता है कि भाई खोलें कहाँ पर, यानी कि best place to open medical store, आपको कहाँ पे मतलब खोलना चाहिए। एक सबसे इंपॉर्टेंट हो गया, ऐसी जगह खोलो जहाँ मार्केट एरिया हो, यानी कि आपको मार्केट के आसपास में ही खोलना है, आप मेन मार्केट में भी ओपन कर सकते हो। इसका क्या फ़ायदा है, देखो मार्केट में जितना ज़्यादा मार्केट, जितना ज़्यादा लोग होंगे उनको उतनी नज़र पड़ेगी और वो उतना ज़्यादा वहाँ से सामान खरीदेंगे। और सबसे ज़्यादा जो प्रॉफिट हमको मिलता है ना वो इसका मिलता है कि लोग अगर बिना किसी के रेफरेंस के आ रहे हैं, आपका डायरेक्ट आ रहे हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा मार्जिन मिल जाता है। उसके अलावा आपको क्या कर सकते हो, हॉस्पिटल के आसपास में खोलो, क्योंकि कई बार जैसे हॉस्पिटल के अंदर दवाइयाँ नहीं मिलती, वो बाहर खरीद लेगा। कई बार लोग क्या करते हैं, हॉस्पिटल जो पीपल की मतलब थिंकिंग है लोगों की कि हॉस्पिटल के अंदर महंगा मिलेगा तो वो वहाँ नहीं खरीदते, उन्हें जो पर्चा मिलता है बाहर आके किसी भी मेडिकल स्टोर से खरीद लेते हैं। तो अगर आप बाहर खोल के रखते हो वहाँ भी आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है। इसके अलावा क्या है कि आप जैसे गवर्नमेंट मतलब अगर आप गवर्नमेंट लाइसेंस मिल जाता है, आप किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर भी ओपन कर सकते हो, या कई केस में प्राइवेट हॉस्पिटल के साथ आप टाई अप कर लो तो हॉस्पिटल के अंदर भी आप ओपन कर सकते हो। उन वाले जो हॉस्पिटल के अंदर जो होते हैं फार्मासिस्ट, उनको थोड़ा ज़्यादा प्रॉफिट होता है, क्योंकि जो भी मतलब डॉक्टर लेगा कि नीचे से जाके दवाई ले लो तो वहाँ पर उस दवाई के अंदर लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा जो है आपको मार्जिन मिल जाता है। तो प्लेस आप यहाँ पर समझ गए होंगे। अब हम अपना सबसे इंपॉर्टेंट वाला पॉइंट समझते हैं कि लाइसेंस हमको कैसे मिलेगा। देखो ये सब बातें हम कर लेंगे, कहीं ना कहीं से लोग जोड़ लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि लाइसेंस आपको कैसे मिलेगा, यानी कि मेडिकल स्टोर का। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा इलीगल क्राइटेरिया क्या हो जाता है, आपके पास या तो बी फार्मा की डिग्री होनी चाहिए या डी फार्मा की डिग्री होनी चाहिए, और ये डिग्री क्या है एकदम आपके पास कंप्लीट होनी चाहिए। अब जब आपके पास डिग्री कंप्लीट है उसके बाद आपको एक प्रोसेस फॉलो करनी है, वो मैं यहाँ पे आपको लिख के बता देता हूँ। तो हमें अगर लाइसेंस चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप जो है वेबसाइट पे जाएंगे, या आप अपना गूगल क्रोम कहीं पे ओपन करो, या आप चाहो अगर आपके पास कुछ फैसिलिटी नहीं है आप साइबर कैफे वगैरह जा सकते हो। वहाँ पे आपको टाइप करना है food safety and drug administration. तो यहाँ पर एफ एस डी ए करके आपकी जो है वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब ये शायद स्टेट वाइज हो सकती है, सेंट्रल भी है। तो वहाँ जाके आपको क्या करना है, फॉर्म फिल करना है। यहाँ पर एक मतलब क्राइटेरिया आ जाएगा लाइसेंसिंग एंड रजिस्ट्रेशन करके, वहाँ जाके आप अपना फॉर्म फिल करोगे। जब आप फॉर्म कैसे फिल करना बताता हूँ, जब आप फॉर्म पूरा फिल कर दोगे तो उसके बाद आपके पास एक मिलेगा लास्ट में रजिस्ट्रेशन नंबर। तो जब आपके पास वो रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा, देन उस रजिस्ट्रेशन नंबर आपने किया तो पूरा आपका फॉर्म फिल हुआ है, ठीक है। तो उस पूरे फॉर्म जो आपका फिल हुआ है उस फॉर्म की आपको हार्ड कॉपी निकाल लेनी है, यानी कि प्रिंट आउट करा लेनी है। इसके साथ में आपको कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जैसे यहाँ पर लिखे हुए हैं जो बता दूंगा, वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट लेने हैं और इन पूरे की एक फाइल बनानी है, कंप्लीट फाइल बनानी है। और जब आप ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास मिल जाता है उसके पंद्रह दिन के अंदर अंदर, ऐसा नहीं है आप भूल जाओ कभी कराएंगे, फिफ्टीन डेज के विद इन फिफ्टीन डेज आपको ये जो पूरी फाइल बनी है इसको लेके अपने डिस्ट्रिक्ट के लाइसेंस अथॉरिटी के पास जाना है। यानी कि डिस्ट्रिक्ट लाइसेंस अथॉरिटी आपको ये सारी जो चीज़ें हैं ये सब नगर पालिका जो होती है आप किसी ने अगर काम कराया होगा स्टैम्प वगैरह ये सब, तो वहाँ पे सब लोगों को पता होगा, तब आप समझ भी जाओगे। तो वहाँ जाके आपकी सारी चीज़ें बन भी जाएंगी। तो वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लाइसेंसिंग अथॉरिटी होगी, वहाँ जाके आप ये सब सबमिट कराने पड़ेंगे। और जब आप ये सब सबमिट करा दोगे तो विद इन मतलब अब टाइम तो लग जाता है, तो कुछ टाइम बाद आपने जो ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर जो आपने भरा होगा उस पर आपके अपडेट आ जाएगा, आपका लाइसेंस बना है, क्या बना, कैसे बना, सारे के सारे अपडेट आपके उसी के पास आ जाएंगे। तो सिंपल इस वेबसाइट पे जाना है, आपको फॉर्म फिल करना है, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, तो वो पूरा फॉर्म जो आपने फिल किया हार्ड कॉपी निकालो, बच्चे को जो डॉक्यूमेंट उसके साथ ऐड करो और उसके बाद आपको क्या करना है, प-, पंद्रह दिन के अंदर ये जमा कर देना है और आपका लाइसेंस बनके तैयार हो जाएगा, ठीक है। जो टाइम लगेगा पर आपका बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद जब लाइसेंस आपका बन जाएगा तो जो आप मेडिकल स्टोर अपना खोल रहे हो वहाँ पर जो आपका मेन काउंटर वगैरह होगा वहाँ पर आपको वो लगा भी देना है। ये भी एक रूल है कि आपका जो लाइसेंस है मतलब वो आपका यहाँ पे शो होना चाहिए कि अगर कोई कभी आ जाए उसको दिख जाए। आप समझते हैं कि फॉर्म फिल करना है तो उसमें क्या क्या लगेगा। सबसे पहले आपकी ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर, ये तो आपके कंपलसरी है। उसके बाद आपका नाम हो गया, एड्रेस हो गया, आपकी पोजीशन, आप उस टाइम पर कौन सी पोजीशन पर हो, क्या कर रहे हो, मतलब करंट आपकी सिचुएशन क्या है। उसके बाद एक आपका साइन लेटर ये चाहिए। उसके बाद जो ड्रग लाइसेंस के लिए आपने फीस भरी होगी, जो फीस का चालान, तो जैसे फीस कभी भरते हैं उसको चालान बोलते हैं, जो गवर्नमेंट में हम फीस भरते हैं, बाकी फीस ही है नॉर्मल वो, ठीक है। तो फीस की रिसिप्ट आपकी हो गई। उसके बाद आपका बिजनेस प्लान क्या है, आप कैसे खोलना चाहते हो, कौन कौन रहेगा, कितना जगह है, मतलब जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, आपका मतलब प्लेस क्या है, जगह क्या है, कितना बाई कितने का स्क्वायर है, मीडियम है, लार्ज है, वो सारे के सारे आपके बिजनेस प्लान की एक फोटोकॉपी। उसके बाद शॉप का डॉक्यूमेंट, अगर आपकी खुद की शॉप है तो आपको शॉप के कागज़ लगाने पड़ेंगे जो उसके रियल वाले हैं, और अगर आपने मतलब किराए पे लिया तो आपका रेंट एग्रीमेंट चाहिए जहाँ पर। उसके बाद आपकी डिग्री, जो मैंने बोला बी फार्मा या डी फार्मा जो भी हो, आपकी डिग्री सर्टिफिकेट चाहिए, इन सबकी फोटो कॉपी लगेगी। उसके बाद आपका फार्मासिस्ट होने का एफिडेविट बनेगा, वो आपको वहाँ बन जाएगा। इसके अलावा जैसे आप जब फार्मासिस्ट के लिए अपॉइंट हुए हो, क्योंकि भाई बिना फार्मासिस्ट के आप ओपन तो कर नहीं सकते, तो जब हमारी डिग्री कंप्लीट हो जाती है हम एज अ फार्मासिस्ट रजिस्टर किए जाते हैं, तो जो आपका रजिस्ट्रेशन हुआ है एज अ अपॉइंटमेंट लेटर, यानी कि आप किसी भी मेडिकल स्टोर के लिए अपॉइंट किए गए हो फार्मासिस्ट, तो वो अपॉइंटमेंट लेटर आपका लगेगा। उसके बाद जो फ्रिज है आपका, जो रेफ्रिजरेटर जो मैंने बोला था, उसकी रिसिप्ट भी लगेगी। ऐसा इसलिए क्योंकि मेडिकल स्टोर में बहुत सी ऐसी दवाइयाँ होती है जिनको हम फ्रिज में ही रख सकते हैं, उनके लिए कोल्ड स्टोरेज चाहिए, तो वो ख़राब हो जाएंगे, तो उसके लिए ये ज़रूरत है। और लास्ट में आपके पासपोर्ट साइज कलर फोटो, तो इतना कुछ आपको चाहिए होता है, यानी कि ये सब फॉर्म में भरेगा और ये जो डिग्री सर्टिफिकेट, ये सारे के सारे सर्टिफिकेट आपको यहाँ ऑल इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट में आ जाएंगे और एक आपकी पूरी कंप्लीट फाइल बन के आप यहाँ जमा करोगे और सारा का सारा काम हो जाएगा। तो इतना कुछ जो है झोल झाल आपको करना पड़ेगा, तब जाके आपको जो है एक मेडिकल स्टोर का लाइसेंस मिलेगा। देखने में लग रहा है लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं है, आप इजीली कर सकते हो। बाकी करने के लिए लोग भी होते हैं, आप समझदार हो, करवा भी सकते हो। तो I hope आपको ये सारी कहानी समझ आ गई होगी, कैसे क्या करना है, डिग्री का क्या रोल है, क्या क्या है, लाइसेंस वगैरह। और अगर कोई डाउट हो तो थोड़ा सा रिवर्स करके भी देख सकते हो। तो अब हम समझते हैं थोड़ी और बातें कि अब ये मान लो आपका खुल गया, तैयार हो गया, आपने अपना लाइसेंस चिपका दिया, अब डीलर यानी कि आपको दवाइयाँ कहाँ से लेनी है और उसके अलावा आपको प्रॉफिट कितना क्या होने वाला है। तो देखो अगर हम सिंपल बात करें दवाइयाँ आपको कहाँ लेनी है, तो मेनली आपने जैसे आप रिटेलर की अगर खोलना चाह रहे हो तो रिटेलर के लिए आपको दवाइयाँ कहाँ देगा, होलसेलर वाला। यानी कि एक तो आपका बंदा हो गया होलसेल वाला, यानी कि होलसेलर से आप क्या कर सकते हो, मेडिसिन वगैरह ले सकते हो। इसके अलावा अगर बात करें तो एम आर, एम आर को बोलते हैं मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव। तो ये एम आर का मतलब क्या होता है, जैसे कंपनी वाले होते हैं तो वो कुछ अपने अपॉइंट करते हैं, यानी कि जॉब पर लगाते हैं एम आर लोग को। अब एम आर लोग क्या करेंगे, कोई भी कंपनी है तो उसकी दवाइयों को ले जाके रिटेलर जो आपके मेडिकल स्टोर वाले हैं उनके पास जा जाके बेचते हैं कि भाई ये हमारी दवाई है, ये अच्छी है, आप ये वाली रखो, ये लोगों को दो। यानी कि सिंपल अगर देखा जाए तो अगर आपको मेडिकल स्टोर है तो एम आर लोग खुद जाके यानी कि आपके पास खुद दवाइयों को पहुंचाएंगे और ये और बोलेंगे प्रमोट कर दो और थोड़ा मार्जिन, आप बोलोगे भाई हमको तो इतनी सस्ती मिल रही है, तो बोलेंगे कि हम इससे भी कम में आपको देंगे। तो इस तरह आपको क्या है यहाँ पर मतलब एम आर लोग आपको दवाई सप्लाई कर सकते हैं। अब जो होलसेलर वाले वो भी यही काम करते हैं, वो क्या करेंगे डायरेक्ट जो कंपनी है कंपनी से दवाइयाँ खरीदेंगे और वो कंपनी से दवाई लेके आप लोगों के पास पहुंचाएंगे। तो होलसेलर, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, और अगर आप लोग थोड़ा मतलब दिमाग होशियार ज़्यादा हो तो आप जो है कंपनी वालों से भी डायरेक्टली अपनी दवा को खरीद सकते हो, थोड़ा सा और सस्ते में मिल जाएगी। तो इस तरह आप जो अपनी दवाइयों को ले सकते हो, होलसेलर से लो, एमआर से लो, या आप डायरेक्टली कंपनी से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। <clears throat> अब लास्ट हमारी बात रह जाती है प्रॉफिट की, यानी कि हमने सारा कुछ सीख लिया कैसे क्या है, हम भाई प्रॉफिट कितना कमा रहे हैं, हमको भाई कितना क्या मिल रहा है इस मेडिकल स्टोर के अंदर। अगर आप इनिशियल बेस पे यानी कि अगर आप बेसिक आपने सिंपल सा खोल रखा है तो स्टार्टिंग में ही आपको जो है लगभग पंद्रह से बीस हज़ार तक मतलब जो है आपकी अर्निंग होने लग जाएगी। और जो एक जॉब के मुकाबले काफ़ी ठीक है, क्योंकि इसमें आप किसी की सुन नहीं रहे हो, अपना खुद का बिजनेस कर रहे हो और इसमें ग्रोथ बहुत ज़्यादा है। जॉब में इतनी ग्रोथ नहीं है, आपको यहाँ लोग बोलेंगे इतनी तो जॉब लग जाती है, इसमें ग्रोथ हमारी काफ़ी ज़्यादा है। और अगर आपकी एक मार्केट प्लेस पर, ये ये मैं तब बता रहा हूँ नॉर्मल ऐसी जगह है, अगर आप कोई अच्छी खासी मार्केट वाली प्लेस पर खोल के बैठे हो या हॉस्पिटल आस पड़ोस में, तो ये हमारी उसी टाइम स्टार्टिंग से ही बीस से पच्चीस हज़ार तक आप जो है मार्जिन वगैरह कमा सकते हो। इसके अलावा अगर आपको जब मान लो टाइम हो गया, आपने एक दो साल का पूरा अपना काम कर लिया, एक्सपीरियंस हो गया, लोगों को पता लग गया इधर उधर आपको जानकारी हो जाती है, तो आपका नॉर्मल जो है यही वाला तीस से चालीस हज़ार तक आपका जो है बिजनेस चला जाता है और कई केस में ये फिफ्टी थाउजेंड प्लस आपके जो है हर मंथ आने लग जाते हैं। तो देखा जाए ओवरऑल मेडिकल स्टोर में काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ है और जैसे जैसे आपका मेडिकल स्टोर पुराना होता जाएगा, आप उसकी ब्रांच ओपन करते जाओगे, लोग मतलब नज़रों फैलता जाएगा, आपकी उसी तरह से इसमें रुपए बढ़ते जाएंगे और एक मोमेंट ऐसा आएगा आप ए मतलब महीने का एक लाख से ज़्यादा भी इसमें कमाने लगोगे, ठीक है। तो देखा जाए ओवरऑल इसमें बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मार्जिन है। बाकी मार्जिन आप कुछ दवाइयों के बेस में भी ले सकते हो। अब जैसे मान लो आप अगर डायरेक्टली कंपनियों से सेटिंग कर लेते हैं तो कंपनियों से अगर आप दवाई लोगे आपको थोड़ा सस्ते में मिलेगी और आप बेच सकते हो एमआरपी पे। कोई कोई होलसेलर से कर लेते हैं, एमआर से कर सकते हैं, परसेंटेज थोड़ा सा मतलब कैलकुलेट कर सकते हैं, तो वो आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप किस तरह का, अगर आप बिजनेस बिल्कुल बिजनेस खोपड़ी वाले हो तो आप और अच्छे आप जो है इसमें मार्जिन वगैरह ले सकते हो। तो यही थी सारी कहानी हमारी इस मेडिकल स्टोर के बारे में, या हम बोल सकते हैं केमिस्ट शॉप के बारे में। तो अब अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताओ। बाकी और भी कोई ऐसे टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो आप हमसे बोल सकते हो कमेंट करके।
बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत ज़्यादा नेक्स्ट वीडियो में, तक friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।